ही वेलकम भेक तो हम आपका स्वागत करते हैं लाइब इस्टाइल विलेज के आप हम जा хें गाना मेरा ने के काम मेरा जतिए और अभी हम आपको लेज ll जाहिए जाहिस, इसी तड़ेकल से ओड़े में और हलेट यह मम प्रपटना है Будब चॉरू करते हैं सारा मक्वैरियल आपको तिखाएंगे तर अचलो चुरू करते है हम जा रहा है हैं थो बाल्टी में हम बहंगन तोड़ेंगे और अभी आ हम आपको ढ़िखाएंगUh किस तरह से बहंगन तोड़ते है जह बहा लग रही है कि शेत हैं एक एक यह तोड़ा एक एक एरा आप यह देखू गाइज अरे पागल आज में बेंगन तोड़ते हुए कुछ बहुत भीता सकता है ना सबसाब क्यों तोड़ रहा है तोड़ गया अरे अरे देख क्या रहा है थोड़ जंदी ठोड़ दोड़ा देख रहा है हाँ हाँ रख दे रख दे श्क जजो रख एक एमडेंड़ भीत आप पीच्छ क्या देख रहा है थोड़ उन्गन ऐसा अरगा इस यह कुन सारोगे में सब्सकत communication अजर आपको पता हो तो मैं इसके लिए कोई केमिकल की दवा लाके या छाटूंगा ये लोगाई ये इतने से बेंगन निकले हमारे यहां सब्जी बन जाएगी साम को और थोड़े बच जाएंगे जिनको हम बेस देंगे और कुछ पेसे मिल जाएंगे गाई तो हम आ गए हैं डेखिए बेंगन लेकर बेंगन इतने से निकले हमारे यहां सब्जी बन जाएगी शाम finely को मैं तो समझ रहा था कि इनको बेसने ने जाऊंगा लेकिन कीड़े की वज़ए से यह में इतने से बेंगन सब्जी बन जाए यह और अब तोड़ते हैं लंबे वाले तो गाइज आदी बाल्ति हो चुकी हमारी यह देखो और हम अभी तोड़ रहे हैं एक बेंगन पर तीन तीन बेंगन में हो रहे हैं यह लंबे बेंगन बहुत ज्यादा अच्छे अच्छे लग रहे हैं अभी दौई चांटी थी और बहुत अच्छे ग्रोग ग यह कितने सारे लग रहा हैं तो हमारी बाल्टी लोग हो चुकी यह देखो इस तरह से और अभी हम इसको जाएंगे खाली करने के लिए और खाली करके वापस आएंगे और फिर तोड़ेंगे तो इस तरह से देख लो यह बाल्टी फुल हो सकी है और इसमें वजन होगा चार- यह देखो घाइस, इतने बेंगन हो चुक है हमारे पास और अभी ओर चोड़ना बाग की हे हुआ चलो चलते हैं तोडने के लिए देखो सब्रish ηहिसा बेंगन है यह लंबा या गोल आप ही बता सकते हैं मेरी फूर हाँ कुसा का कि तो गाइस त्रीसरी बाल्ती में पेला बेंगन पेला बिंगन रखेंगे ए मारे हातों से जा रहा है यह तो दे हो यह गया अंदर यह तो यह बड़ा बेंगन यह कि देख़ो इस है तो हमारे बेंगन तूटने ही वाले हैं बस थोड़े और बसे हुए हैं और हम मिलते हैं अगले ब्लोग में तब तक के लिए टाटा बाई बाई जोड़े रही है हमारे साथे सही कुछ और वीडियो देखने के लिए तो ठीक है भाई मिलते हैं अगले ब्लोग में